नमस्कार, Manju Canteen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी paneer ki sabzi. तो ये vrat में खाने के लिए है, आप ऐसे भी बना सकते हैं। इसको बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम मसाले पीस लेंगे। तो मसाले में हम थोड़ा paneer, 2 हरी मिर्च, 1 टमाटर, 1 इंच अदरक का टुकड़ा, 2 चम्मच भुना हुआ मूंगफली,
हाफ टी स्पून साबुत जीरा, हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर या काली मिर्च।
इन सबको हम पीस लेंगे। अगर आप टमाटर नहीं खाते हैं तो बिना टमाटर के ही बनाएं। कढ़ाई गरम करेंगे, 1 चम्मच घी या मूंगफली का तेल डालेंगे। जब गरम हो जाएगा तब 1 टीस्पून जीरा तड़का लेंगे। पीसे हुए मसाले डालेंगे, थोड़ा पानी डालेंगे, सेंधा नमक स्वादानुसार डालेंगे, चलाएंगे इसको, ढककर पकने देंगे। जब मसाले तेल छोड़ देंगे तब हम इसमें हाफ ग्लास के करीब पानी डालेंगे। क्यूब्स में paneer को काट कर डाल देंगे, अच्छा उबाल आने देंगे, ढककर पका लेंगे। जब gravy अच्छा गाढ़ा हो जाएगा तब हम चूल्हे को बंद कर देंगे। धनिया पत्ती से गार्निशिंग करेंगे। रेडी हो जाएगा टेस्टी paneer ki sabzi. तो ये आप vrat में खा सकते हैं। तो इसको आप बनाइए, खाइए। Thanks.